बहुत बार हम देखते हैं कि आधार कार्ड में अचानक से भगवान हनुमान जी की फोटो प्रकट हो जाती है, या फिर अभी भी अगर आप गूगल करके देखेंगे तो आपको बहुत सारे ऐसे मामले देखने को मिलेंगे जो आधार कार्ड से जुड़े हुए होंगे या फिर वोटर लिस्ट से जुड़े हुए होंगे, जिसमें भगवान हनुमान जी के नाम के साथ उनकी फोटो अचानक से छप जाती है, प्रकट हो जाती है। बहुत सारे लोग देश के ऐसे हैं जो ऐसे मामलों को चमत्कार बताते हैं कि ये भगवान हनुमान जी का चमत्कार हुआ है, या फिर अगर कोई मंगलवार को ऐसा चमत्कार हो जाए तो भी उसे बहुत बड़ी मान्यता दे दी जाती है। लेकिन बहुत सारे मामले मानवीय भूल के कारण भी हो जाते हैं, जिसमें ह्यूमन मिस्टेक्स पाई जाती हैं। ऐसा ही एक मामला झारखंड के धनबाद का सामने आया है, जिसमें मैं आपको बताना चाहूंगी कि रेलवे पुलिस का कारनामा देखिए। रेलवे पुलिस ने सीधे तौर पर भगवान हनुमान जी के नाम पर नोटिस चिपका दिया। यहाँ तक कि ये भी कहा कि भगवान हनुमान जी, आपने रेलवे की ज़मीन पर अवैध कब्जा किया हुआ है और रेलवे की ज़मीन पर आपका अवैध तरीके से मंदिर बना हुआ है और नोटिस मिलने के 10 दिन के अंदर अंदर, यानी कि नोटिस मिलने के बाद 10 दिन के अंदर अंदर आप अपना मंदिर यहाँ से खाली करवा लीजिए। यहाँ तक कि ये नहीं है कि ऐसा सिर्फ नोटिस हनुमान जी के नाम है, और भी जो आसपास की रेलवे, रेलवे ने जो जानकारी दी, जो अधिकारियों ने जानकारी दी कि आसपास की जो झुग्गी झोपड़ियों में जो परिवार रह रहे हैं, जिनमें 300 परिवार बताए जा रहे हैं, पिछले 20 सालों से वहां पर ये लोग रह रहे हैं और ऐसे में उन लोगों को भी साफ तौर पर नोटिस चिपकाकर चेतावनी दे दी गई है कि आप रेलवे की इस ज़मीन को खाली करवा दें क्योंकि ये अवैध कब्जा है। लेकिन अब अपने आप में सवाल ये खड़े होते हैं कि इतनी बड़ी भूल कैसे हो सकती है, क्योंकि सीधे तौर पर सवाल ये उठता है कि ये, ये जो नोटिस था, क्या ये मंदिर प्रबंधन के नाम नहीं दिया जाना था? आखिर भगवान हनुमान के नाम ही ये नोटिस क्यों दे दिया गया? क्योंकि अपने आप में कई लोगों की भावनाएं आहत होती हैं। हालांकि रेलवे के अधिकारियों का इस पूरे मामले का जब यानी कि ये पूरा मामला सामने आता है, उसके बाद ये कहना था, रेलवे अधिकारियों ने ये कहा कि ये मानवीय भूल है, यानी कि ह्यूमन मिस्टेक है और ऐसे में हम किसी की भी भावनाओं को आहत नहीं करना चाहते थे, किसी की भी भावनाओं को ठेस नहीं पहुंचाना चाहते थे। हम अपनी भूल को स्वीकार करते हैं और आने वाले समय में ऐसी गलतियों पर ज़रूर ध्यान रखेंगे कि आखिर किसके नाम नोटिस भेजा जाना चाहिए। अपने आप में एक बड़ा मामला था, जिसके बाद रेलवे की भी ज़रूर किरकिरी हो रही है कि ऐसे में क्यों उन्होंने भगवान हनुमान के नाम ही सीधा नोटिस चिपका दिया। रेलवे के अधिकारियों का ये भी कहना है कि आसपास के जो झुग्गी झोपड़ियाँ हैं उनके भी मकान खाली करवाए जा रहे हैं, उनकी भी झुग्गियाँ खाली करवाई जा रही हैं और वहाँ के जो लोग हैं ज़्यादातर यूपी के बताए जा रहे हैं और बताया जा रहा है कि वो वहाँ पर मेहनत मजदूरी कर रहे थे। बहुत सारे लोग मछली का काम कर रहे थे, फल बेचने का काम कर रहे थे, सब्जियां बेचने का काम कर रहे थे और अपना गुजारा कर रहे थे। लेकिन ऐसे में उन लोगों को भी कह दिया गया है कि अपनी झुग्गियां यहां से खाली करवा दी जाएं। ये पूरा का पूरा मामला रेलवे का बताया जा रहा है। रेलवे जो कि ईस्ट सेंट्रल रेलवे ने मंगलवार शाम को ये नोटिस लगाया था मंदिर के बाहर और नोटिस जो मैंने आपको बताया कि सीधे तौर पर भगवान हनुमान के नाम था। मेरी आप सभी लोगों से यही अपील कि इस वीडियो को देखें और इसे शेयर ज़रूर करें और अपनी भी राय कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।
अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।